Hello guys, welcome back to the channel Gyan Jyoti Ashish tutorial. तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं इंडियन ज्योग्राफी के पार्ट वन। और जैसे कि आज से मैंने Indian Navy M R S S R double A exams के लिए ज्योग्राफी का पार्ट स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो देखिए वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप करके मत देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट का वेट था कि सर आप ज्योग्राफी का पार्ट कब तक लाएंगे, कब तक लाएंगे। तो फाइनली आज से ज्योग्राफी का भी पार्ट मिलेगा, हो सकता है तो शाम से हिस्ट्री का भी मिल जाएगा और आपके स्पोर्ट रिलेटेड आ ही रहा है और मैथ का भी मिल जाएगा, साइंस भी स्टार्ट होगा बहुत जल्द। करंट अफेयर्स का वीडियो डेली आप देखते हैं या फिर नहीं देखते मुझे तो मालूम नहीं है, क्योंकि आपको मैंने एक करंट अफेयर्स का आपको लिंक डेली प्रोवाइड करवाते हैं कम्युनिटी टैब में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपने क्लास को। तो देखिए आपकी स्क्रीन पे फर्स्ट नंबर सवाल है, स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुआ था? When was the Suez Canal ready? तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, अठारह सौ इक्यावन ईस्वी, अठारह सौ नब्बे ईस्वी, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में स्वेज नहर बनकर तैयार हुआ था, ठीक है। अब हम बात करते हैं एक्सप्लेनेशन की। देखिएगा यहाँ पे सन अठारह सौ अंठावन में एक फ्रांसीसी इंजीनियर फर्डिनेंड की देखरेख में, ठीक है, स्वेज नहर का निर्माण हुआ था। यह नहर आज एक सौ अड़सठ किलोमीटर लंबी तथा 60 मीटर चौड़ी और औसत गहरी 16.5 मीटर है। 10 वर्षों में बनकर यह तैयार हो गई थी। सन अठारह सौ उनहत्तर में यह नहर यातायात के लिए खुल गई थी, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए जितना भी पॉइंट होता है एक्स्ट्रा फैक्ट निकल के आता है उसको कॉपी में एक नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अठारह सौ अंठावन में एक फ्रांसीसी इंजीनियर फर्डिनेंड की देखरेख में था। अब आ सकता है कि स्वेज नहर जो था निर्माण के समय किसके देखरेख में था, तो इस इंजीनियर फर्डिनेंड के देखरेख में था। कब था, तो अठारह सौ अंठावन में, ठीक है। अब देखिए ये भी आ सकता है कि स्वेज नहर की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है, तो एक सौ अड़सठ किलोमीटर लंबी और साठ मीटर चौड़ी है, ये भी आ सकता है, ठीक है। और औस-, औसत गहरी कितनी है ये भी आ सकता है, तो सोलह पॉइंट फाइव मीटर है। अब देखिए दस वर्षों में बनकर तैयार हो गया था और सन अठारह सौ उनहत्तर में यह नहर यातायात के लिए खुल गया था। चलिए अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगी है? ये भी सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए ऐसे सवाल तो खास करके एग्जाम्स में आते हैं, which one of the following does not border the Caspian Sea. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हो जाएगा आर्मेनिया हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, आर्मेनिया हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब हम बात करते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट की। देखिए कैस्पियन सागर एशिया की एक झील है, ठीक है, और ये विश्व का सबसे बड़ी झील है, ठीक है, याद रखिएगा कैस्पियन सागर एशिया की एक झील है और ये विश्व की सबसे बड़ी झील है और इसका कुल क्षेत्रफल जो है चार लाख तीस हज़ार वर्ग किलोमीटर तथा आयतन जो है अठहत्तर हज़ार दो सौ घन किलोमीटर है, नोट कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं आर्मेनिया। आर्मेनिया ऑप्शन था ना करेक्ट आंसर, यहाँ पे देखिए Option B correct answer था अर्मेनिया। तो अर्मेनिया के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं कि क्या होता है, कैसे होता है। अर्मेनिया जो है एक राष्ट्रपति जो है अर्मेन सरकिसियन है, ठीक है, अर्मेन सरकिसियन है, जबकि प्रधानमंत्री है निकोल पाशिन्यान। अर्मेनिया की राजधानी की बात की जाए एरेवान है और मुद्रा द्राम ए एम डी है और इसकी राज्य भाषा जो है अर्मीनियम है, ठीक है, अर्मीनियम नियन अर्मीनियन। तो याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। देखिए सिंपल सी बात है कि अमेरिका के अर्मेनिया के राष्ट्रपति है ये, जबकि प्रधानमंत्री ये नाम है, अर्मेनिया की राजधानी ये है, मुद्रा ये है और इसकी राज्य भाषा जो है ये है। तो एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन, मतलब चार पाँच पॉइंट आराम से यहाँ पे मिल जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं थर्ड नंबर सवाल, कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से मिलती है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, सू, Panama, Kiel, Suez. Correct answer option C यानी कि हो जाएगा कील, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, देख लीजिएगा आपके सामने है। Which canal meets the Baltic Sea with the North Sea, ठीक है, याद रखिए बाल्टिक जो सी है, Baltic Sea, Baltic Sea with the North Sea, तो correct answer option C Kiel. अब देखिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे एक्सप्लेनेशन की। तो बाल्टिक सागर उत्तरी यूरोप का एक सागर है जो लगभग सभी ओर से ज़मीन से घिरा हुआ है और मध्यम खारे पानी का यह सबसे बड़ा प्राय सागर माना जाता है, ठीक है। और इसकी अधिकतम गहराई जो है चार सौ इक्यावन मीटर है। और नीचे देखिए कील की बात करते हैं, कील नहर बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर के बीच है। आ सकता है आपके एग्जाम में कि कील नहर जो है बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर के बीच में आ सकता है कि बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर के बीच में कौन सा नहर है, तो कील नहर है। कील नहर जिसे 1948 तक केसर विल्हेम नहर कहा जाता था। अब देखिए जिसे 1948 तक केसर विल्हेम नहर कहा जाता था और ये एक 98 किलोमीटर लंबी जहाजी नगर है जो जर्मनी के स्लेविशग होल्स्टीन में स्थित है, ठीक है। और ये नीचे देखते हैं और क्या है, और ये विश्व की सबसे व्यस्तम नहर है। कील नहर उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है, ठीक है। तो नोट कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर आप एक एक पॉइंट खुद से बनाएंगे, इतना तो मैंने एक्सप्लेनेशन करके आपको लिख दिए हैं, आप कॉपी में आराम से नोट करके पढ़ सकते हैं या फिर आप जैसे भी हो सके मतलब लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं। चलिए उसके बाद देखते हैं फोर नंबर सवाल, विश्व का सबसे ऊंचा जल जलप्रपात किस देश में स्थित है? जलप्रपात जो है किस देश में स्थित है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, Canada, Norway, Venezuela, England. Correct answer option हो जाएगा सी, यानी कि हो जाएगा वेनेजुएला, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए एंजिल जल जल प्रपात प्रपात है जो वेनेजुएला का एक झरना है और यह दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है, जलप्रपात। तो देखिए एंजिल जो जलप्रपात है ये वेनेजुएला का एक झरना है जो कि दुनिया का सबसे सबसे क्या है ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है, जिसकी ऊंचाई नौ सौ उनासी मीटर यानी कि 3212 फीट है और गहराई की बात की जाए 870 मीटर यानी कि 2648 फीट है। नोट कर लीजिएगा। देखिए सवाल बनाएंगे तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बनेगा। एंजल जल प्रपात वेनेजुएला के एक झरना है, क्लियर हो गया। अब आ जाएगा कि दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन है, तो एंजल जलप्रपात है। और मान लीजिए कि ये भी आ सकता है कि एंजल जलप्रपात की, की ऊंचाई कितनी है, ऊंचाई और आपकी गहराई की अनुपात क्या है। तो ऊंचाई देखिए, ऊंचाई की बात की जाए तो इतना मीटर और फीट में इतना हो जाएगा, और गहराई की बात की जाए तो इतना हो जाएगा मीटर में, और फीट में बात की जाए तो 2648 फीट हो जाएगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। चलिए अब देखिए हम बात करते हैं वेनेजुएला के बारे में, क्योंकि वहाँ पे ऑप्शन में था। तो वेनेजुएला दक्षिण, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, एक देश है, ठीक है, अमेरिकी महाद्वीप में स्थित एक देश है। राष्ट्रपति है निकोलस मदुरे, मदुरो और राजधानी है काराकास, और यहाँ की मुद्रा जो है वेनेजुएला बोलीवर है, ठीक है, बोलीवर याद रखिएगा। तो देखिए मुद्रा से सवाल सभी एग्जाम्स में आते हैं, राजधानी से भी आते हैं, राष्ट्रपति होते हैं, और देखिए राष्ट्रपति से भी आता है मतलब, और उसके बाद पीएम सीएम जितना भी होता है याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम्स में आता है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला सवाल है फाइव में, विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील है। तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कैस्पियन सागर, वॉन झील, मिशिगन झील, बैकाल झील। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि कैस्पियन सागर हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। साल्ट वाटर जो लेक है, यानी कि साल्ट, साल्ट वाटर यानी कि खारे जल की, तो साल्ट वाटर जो लेक है ये कहाँ पे है? तो कैस्पियन सागर है सबसे, जो कि विश्व की सबसे बड़ी, याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं एक्सप्लेनेशन की। यहाँ पे देखिए विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर है, ठीक है। आ सकता है कि विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो कैस्पियन सागर हो जाएगा। और खारे जल की झील कैस्पियन सागर है, और खारे जल की झील कौन सी है भैया, तो कैस्पियन सागर है। कैस्पियन सागर स्थित है कहाँ? रूस और ईरान के बीच। रूस और ईरान के बीच स्थित है कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर में कौन सी नदी गिरती है, तो वोल्गा नदी गिरती है, याद रखिएगा पॉइंट को। अब देखते हैं अगला पॉइंट क्या है, क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो कैस्पियन सागर झील है। और अगला है पॉइंट, कैस्पियन सागर ईरान की सीमा को स्पर्श करता है। ये भी आ सकता है कि कैस्पियन सागर जो झील है ये किस सीमा को स्पर्श करता है, तो ईरान सीमा को, ईरान की सीमा को स्पर्श करते हुए जाता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू में और एक्स्ट्रा फैक्ट चाहिए तो ऊपर वाला जाके क्वेश्चन देख सकते हैं, फिर से वही एक्स्ट्रा फैक्ट और मज़ा आएगा। चलिए देखते हैं अगला सवाल सिक्स में, पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है, तो पृथ्वी पे सबसे गहरा स्थल जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि मृत सागर हो जाएगा, ठीक है, मृत सागर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे एक्सप्लेनेशन की। पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल मृत सागर है, ठीक है, आ जाएगा कि पृथ्वी पे सबसे गहरा स्थल कौन सा सागर है, तो मृत सागर है, एक पॉइंट। मृत सागर समुद्र तल से 440 मीटर नीचे दुनिया का सबसे निचला बिंदु कहा जाने वाला सागर है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला पॉइंट है, इसे खारे पानी की सबसे निचली झील भी कहा जाता है, इसे खारे पानी की सबसे निचली झील भी कहा जाता है। और पैंसठ किलोमीटर लंबा और अठारह किलोमीटर चौड़ा यह सागर क्या है, यह सागर अपने उच्च घनत्व के लिए जाना जाता है, ठीक है, देख लीजिएगा यहाँ पे फिर से पढ़िए, पॉइंट को क्लियर करते चलिएगा। इसे खारे पानी की सबसे निचली झील भी कहा जाता है और पैंसठ किलोमीटर लंबा और अठारह किलोमीटर चौड़ा। आ सकता है आपके एग्जाम्स में कि मृत सागर का लंबाई कितना है, तो अठारह किलोमीटर है, सॉरी पैंसठ किलोमीटर है और चौड़ाई कितना है, तो अठारह किलोमीटर, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अब बात हम नीचे करते हैं अगला पॉइंट के बारे में। और मृत सागर को अरबी झील के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। आ सकता है कि मृत सागर का दूसरा नाम क्या है, तो बोलेंगे आप अरबी झील, ठीक है। और मृत सागर नमक की एक झील है, आपको ऊपर मिला था ना कि एक खारे जल की झील है, तो मृत सागर एक नमक की झील है। ये आ सकता है आपके एग्जाम्स में कि मृत सागर खाली स्थान झील है, ऑप्शन में रहेगा नमक, मान लीजिए कुछ और और ऑप्शन में रहेगा, तो ऑप्शन में नमक रहेगा तो नमक पर टिक कर दीजिएगा, नमक की ये झील है। यह झील इजराइल और जॉर्डन के बीच स्थित है। अब आ सकता है कि मृत सागर जो झील है ये किस मतलब किसके बीच में स्थित है, तो इजराइल और जॉर्डन के बीच में स्थित है। मृत सागर किस महाद्वीप में है, आ सकता है तो एशिया महाद्वीप में है। विश्व में समुद्र तल से सबसे कम ऊंचाई पर स्थित झील कौन सा है, तो मृत सागर झील है, ठीक है। देखिए कितना अच्छा पॉइंट, इतना सवाल अगर आप, अब ये तो दस सवाल का बराबर है ना एक्सप्लेनेशन, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं सेवन नंबर में, निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? सबसे जो मतलब कि गहरी जो सर्वाधिक गहरी झील है कौन है? मिशिगन झील, लूनर झील, टिटिकाका झील, बैकाल झील। Correct answer option D Baikal झील हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सप्लेनेशन की। ऑप्शन डी बैकाल झील विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है, ठीक है। यह रूस की साइबेरिया क्षेत्र में स्थित एक मीठे पानी की झील है, यह भी क्लियर हो गया। अगला पॉइंट है, इसकी लगभग जो गहराई है एक हज़ार छः सौ बयालीस मीटर है, नोट कर लीजिएगा अपने माइंड में। देखिए बैकाल झील विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है, ये तो गहरी झील है, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि यह रूस के साइबेरिया क्षेत्र में स्थित है, एक मीठे पानी का भी ये झील है, ठीक है। इसकी गहराई इतना है। आगे बढ़ते हैं पॉइंट में देखते हैं, यानी कि इसको आप कन्वर्ट कीजिएगा, जो यहाँ पे दिया गया है एक हज़ार छः सौ बयालीस मीटर कन्वर्ट कीजिएगा फीट में तो आ जाएगा पाँच हज़ार तीन सौ सत्तासी फीट, ठीक है। और बात की जाए अगला पॉइंट, और औसत गहराई है सात सौ चौवालीस पॉइंट चार मीटर यानी कि दो हज़ार चार सौ बयालीस फीट है। इस झील की लंबाई है छः सौ छत्तीस किलोमीटर और चौड़ाई की बात की जाए तो सेवेंटी नाइन किलोमीटर है, ठीक है। इसका पानी विश्व के सभी झीलों में से साफ माना जाता है। किसका? बैकाल झील का। देखिए यहाँ पे बैकाल का ही काम मतलब ऑप्शन डी है, तो बैकाल के ही बारे में आपको सारा चीज़ समझा रहा हूँ, ठीक है। तो बैकाल झील जो है ये इसका पानी जो है विश्व के सभी झीलों में से साफ माना जाता है। और यहाँ पे देखिए वुलर झील भारत की मीठे पानी की भी एक बड़ी झील है, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, जो कि ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। वुलर झील भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, कहाँ पे है? तो जम्मू कश्मीर में है, नोट कर लीजिएगा। अगला पॉइंट है विश्व में बड़ी मीठे पानी की झील, विश्व में बड़ी मीठे पानी की झील सुपीरियर झील है, जो कि कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच में स्थित है। देखिए यहाँ पे आपने एक ऊपर पढ़ा कि बैकाल झील का भी नाम दे रहा था कि बैकाल झील विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है और ये भी मीठे पानी का झील है, लेकिन ये बैकाल जो झील है ये देखिए गहरी झील है, सबसे पहले तो एक सर्वाधिक गहरी झील है और ये रूस के साइबेरिया क्षेत्र में स्थित है और मीठे पानी का भी वो झील है, ठीक है। मीठे पानी का झील तो बहुत सारा है ना। अब देखिए यहाँ पे वही पॉइंट चल रहा है कि विश्व में सबसे जो विश्व में बड़ी मीठे पानी की जो झील है ये सुपीरियर झील, मतलब सबसे विशाल सबसे मतलब बड़ा जो है सुपीरियर झील है, जो कि कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच स्थित है। चलिए और भारत वाला बात की जाए तो कौन, भारत में कौन से वुलर झील है, कश्मीर में, जम्मू कश्मीर। अगला सवाल देखते हैं विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान, तो देखिए भी इम्पोर्टेंट है और ऐसे सवाल तो खास करके Indian Navy M R S R double exams में आते रहते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मासिम राम, ठीक है, मासिम राम हो जाएगा करेक्ट आंसर। मासिम राम एक के आपका क्या है, जगह का नाम है। देखिए यहाँ पे क्लियर हो जाएगा एक्सप्लेनेशन में। मासिन राम मेघालय में स्थित है, ठीक है, जो अपने प्रसिद्ध है, सॉरी अपनी प्राकृतिक सुंदरता और अत्यधिक वर्षा के कारण प्रसिद्ध है, हैं। मेघालय के इस स्थान को विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान के रूप में माना जाता है। आपको मैं समझा देता हूँ, देखिए इतने इसमें कितना पॉइंट बनेगा। आ सकता है कि विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान, तो ऑप्शन ए हो गया करेक्ट आंसर, ठीक है। अब देखिएगा ये, ये आ सकता है कि ठीक है, हम्म, ये तो है, लेकिन किस राज्य में विश्व का, विश्व में सर्वाधिक वाला जो राज्य है, वर्षा होने वाला राज्य कौन सा है, तो मेघालय हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन इसका तो वहीं पे मिलेगा। अब देखिए जो कि ये प्राकृतिक सुंदरता और अत्यधिक वर्षा के कारण प्रसिद्ध भी है, ठीक है, याद रखिएगा। मेघालय के इस स्थान को विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान के रूप में माना जाता है, ठीक है। तो ये विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला, अब आ सकता है कि विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है, तो आप टिक कर दीजिएगा क्या चीज़, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था। अगर आप लोग को किसी भी सवाल में डाउट है, अगर प्रॉब्लम लगता होगा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में बोलिएगा, आपको मैं सॉल्व ज़रूर कर दूंगा, ठीक है। बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much, bye bye, take care, all the best.